नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel BS Uttam study में। दोस्तों, बिहार बोर्ड के उन सभी छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खुशखबरी है जो भी विद्यार्थी बिहार बोर्ड से 2019 में, 20 में, 21 में मैट्रिक की परीक्षा पास किए हैं और अभी तक स्कॉलरशिप से वंचित थे, तो आज के इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर के आ गए हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, बिहार में तीन साल के मैट्रिक पास विद्यार्थियों को मिलेगी छात्रवृत्ति, वो भी मात्र आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कहा जा रहा है पोर्टल पर आवेदन के एक माह के अंदर मिल जाएगी राशि। यानी आप लोग जैसे ही इस छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करते हैं, एक माह के अंदर आपको जो कि छात्रवृत्ति का पैसा मिल जाएगा। तो अब इस स्कॉलरशिप के लिए आप लोगों को कैसे आवेदन करना है, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बतलाऊंगा। इसलिए आप लोग 2019 में, 20 में, खास करके जो 21 में बिहार बोर्ड से मैट्रिक की परीक्षा पास किए हैं, वो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी चैनल पे नए हैं, वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि उसे दबाकर बगल वाले घंटी को ऑन कर लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को और चलिए देखते हैं किस तरह से ऑनलाइन करना है। सबसे पहले स्कॉलरशिप आवेदन करने के लिए आप लोग गूगल ओपन करके आप लोग टाइप कीजिएगा bse study. इस तरह से टाइप करके आपको सर्च करना है। जैसे ही आप लोग सर्च करते हैं इस तरह से आपको वेबसाइट दिखेगा, ठीक है। ये वेबसाइट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं, थोड़ा वेट कीजिए, कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पे आपको थ्री लाइन दिखेगा, उस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा स्कॉलरशिप का कैटेगरी है, उस पर क्लिक करके आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल आप लोग नीचे की ओर भी आ सकते हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं PMS online scholarship online apply, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करके नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, देखिए कहाँ जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बतलाया जा रहा है Matric Scholarship Apply. तो आप लोगों को क्या करना है, क्लिक here पर क्लिक करना है, ठीक है। ऐसे एस सी एस टी वाले डायरेक्ट इस पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं और बी सी ई बी सी इस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल जो भी मैट्रिक पास किए हैं, खास करके 2021 में, ठीक है, 19 से 21 का, यानी 19 20 21 में, तो आपको क्लिक here पे क्लिक करना है, ओके। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का वेबसाइट देखने को मिलेगा, ओके। अब देखिए मोबाइल से करिएगा तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, देखिए कहा जा रहा है एस सी एंड एस टी, यानी एस सी एस टी का जो भी है इस पे क्लिक करेंगे और बी सी ई बी सी वाले स्टूडेंट अप्लाई करने के लिए इस पे क्लिक करेंगे। आप लोग ऊपर में भी देख सकते हैं अप्लाई फॉर एकेडमिक ईयर 19 20 21, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो भी है S C S T B C E B C उस पर क्लिक कर देना है। एग्जाम्पल के लिए मैं बी सी ई बी सी वाले पे क्लिक करता हूँ।
जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, जो भी स्टूडेंट न्यू है यानी फर्स्ट बार आप लोग इस स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, न्यू स्टूडेंट्स रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यदि जो आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो आपको log in for already registered students पे क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं न्यू हूँ तो बिल्कुल यहाँ पे न्यू स्टूडेंट्स रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मांगा जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं क्या कुछ बतलाया जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन और उसके बाद देख सकते हैं पर्सनल बैंक डिटेल्स और apply for scholarship, upload documents और यहाँ पे देखिए जो भी जानकारी मांगा गया है सभी को यहाँ पे फिलअप करेंगे। तो आप लोगों को क्या करना है, ये दोनों इस पे टिक कर लेना है। टिक करने के बाद आपको क्या करना है, ये कंटिन्यू है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, थोड़ा वेट कीजिए, कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे स्टूडेंट का नाम लिखना है, यहाँ पे जेंडर जो भी है, यहाँ पे आधार नंबर, ठीक है, और यहाँ पे पूछा गया है नेम एज पर आधार, यानी जो भी आपका आधार कार्ड पर नाम है यहाँ पर लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे date of birth as per Aadhaar, यानी जो भी आपका आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे देना है, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी देना है, ठीक है, और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड जनरेट करना है, ठीक है, और यही पासवर्ड को कंफर्म पासवर्ड में देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो कप्चा है, कप्चा को यहाँ पे फिलअप करके प्रीव्यू फॉर रजिस्टर पे आपको क्लिक कर देना है। सबसे पहले आप लोग इतना जानकारी को फिलअप करने के बाद वेरीफाइड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो भी आधार का डिटेल है यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है। अब आप लोगों को स्क्रॉल करके नीचे की ओर आना है और यहाँ पे देखिए जैसे ही आप लोग मोबाइल नंबर दीजिएगा, ठीक है, मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो भी यहाँ पे मोबाइल नंबर दिए तो मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी फिलअप करके यहाँ पे मोबाइल ओटीपी वेरीफाइड पे क्लिक कर देना। इसी प्रकार से ईमेल का भी है, ठीक है, तो सभी को फटाफट यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हैं। अब आप लोग थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद देखिए generate OTP for email ID, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, थोड़ा देखिए आप लोग यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है ओटीपी हैज़ बीन सेंड, यानी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर ओटीपी भेज दिया गया है। तो यहाँ पे आपको फिलअप करके वेरीफाइड कर देना है। यहाँ पे जो भी आपका ईमेल आईडी पे ओटीपी गया था फिलअप करके आपको क्या करना है, ईमेल ओटीपी वेरीफाइड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं ईमेल आईडी वेरीफाइड।
यहाँ पे आप लोग देखिए पासवर्ड दे दीजिएगा और यही पासवर्ड को कंफर्म कर दीजिएगा। और ये जो कप्चा है, कप्चा को यहाँ पे फिलअप करके प्रीव्यू बिफोर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह से डिटेल्स ओपन होकर के आ जाएंगे। आप लोगों को क्या करना है, रजिस्टर हेयर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा गया है your registration process has been success, यानी सक्सेस हो चुका है। तो आप लोगों को क्या करना है, अब नीचे की ओर आ जाना है। नीचे की ओर जैसे ही आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन का। फिलहाल जो कि अप्लाई करना है तो क्लिक here to continue पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा वेट कीजिए। अब सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए कहा जा रहा है यूजर आईडी और पासवर्ड। तो आप लोग पूछिएगा कि यूजर आईडी पासवर्ड आएगा कहाँ से, तो देखिए आपका फ़ोन पर जो कि आईडी गया होगा, ठीक है। और जब जो भी आप लोग पासवर्ड जनरेट किए थे वही पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है, लेकिन ये पासवर्ड भी आपका फ़ोन पे चला गया होगा, ठीक है, यानी मैसेज में आपका चला गया होगा, ठीक है। आईडी पासवर्ड यहाँ पे डाल करके ये जो कप्चा है यहाँ पे फिलअप करके आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करते हैं अब आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा कुछ इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। आप लोगों को क्या करना है, अपडेट पर्सनल बैंक डिटेल्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरह से न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए स्टूडेंट का नाम देना है, ठीक है, ऑलरेडी रहेगा पहले से। फादर्स नेम यहाँ पे देना है और जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा। मदर नेम देना है, कैटेगरी जो भी है, ठीक है, यहाँ पे दे देना है, ठीक है, मान लीजिए बी सी बी सी, ठीक है। उसके बाद कास्ट यानी जो भी आपका जाति है यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे सब कास्ट पे ऐसे ही आपको रहने देना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आधार नंबर ये सब ऑलरेडी पहले से ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ दे देना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देखिए दिव्यांग हैं तो यस कर दीजिएगा, वरना यहाँ पे नो रहने दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आना, नीचे की ओर आना है और यहाँ पे देखिए एड्रेस में आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर रहेगा, ईमेल आईडी रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे स्टेट ऑलरेडी रहेगा पहले से, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। होम ब्लॉक यहाँ पे, और यहाँ पे एड्रेस आपको फिलअप कर लेना है, पिन कोड, ठीक है। और सेम एड्रेस है तो आपको क्या करना है, सेम एज पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और दूसरा डिटेल्स तो दूसरा डिटेल्स यहाँ पे फिलअप कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बैंक डिटेल्स है, तो बैंक डिटेल्स में यहाँ पे देखिए आईएफएससी कोड है, ठीक है, फिलअप कर देना है। उसके बाद बैंक का नाम जो भी है, ठीक है। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर, और यही अकाउंट नंबर को यहाँ पे देखिए कहा गया है री इंटर बैंक अकाउंट नंबर, ठीक है। इसी अकाउंट नंबर को यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपडेट कर देना है, ठीक है। फटाफट फिलअप करके अपडेट कर देते हैं। सभी जानकारी को फिलअप करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, अपडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग अपडेट पे क्लिक करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है स्टूडेंट डिटेल्स अपडेट सक्सेसफुल, ठीक है, इस तरह से आपको दिखेगा। तो आप सभी को ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप सभी स्टूडेंट्स को अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे क्लिक करते हैं इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। थोड़ा वेट कीजिए और यहाँ पे देखिए जो भी आपका कोर्स डिटेल्स है तो आपको फ्रेश यहाँ पे टिक रहने देना है। और यहाँ पे जो भी एकेडमिक ईयर है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप लोग देख सकते हो बीस इक्कीस का है, तो इस पर टिक करेंगे। जैसे इस पर टिक करेंगे स्टेट यहाँ पे मांगा जा रहा है, ठीक है, जो भी स्टेट है बिहार यहाँ पे फटाफट कर लिए। जो भी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जो भी मेरा गया है तो गया यहाँ पे कर लिए। उसके बाद जो भी आपका कॉलेज है यहाँ से आपको चूज कर लेना है, ठीक है। जो भी यहाँ पे कॉलेज है, कॉलेज को चूज करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, कोर्स नेम को सिलेक्ट करना है, ठीक है, यानी आप लोग टेन प्लस टू कौन सा सब्जेक्ट से कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे साइंस है तो साइंस पे क्लिक कर देंगे। अब आप सभी स्टूडेंट्स स्क्रॉल करके नीचे की ओर आइए और यहाँ पे देखिए जो इन्फॉर्मेशन मांगा गया है तो आपको यहाँ पे क्या किया गया है, स्टूडेंट एडमिशन रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा गया है। यहाँ पे आप लोग टेंथ का रजिस्ट्रेशन नंबर दे दीजिएगा और यहाँ पे इनरोलमेंट रोल नंबर यानी जो भी आपका मैट्रिक का रोल नंबर यहाँ पे दे दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे ईयर यानी जो भी वर्ष आप लोग पास किए हैं तो यहाँ पे दे दीजिएगा, ठीक है। आपका कोर्स का सेशन क्या है, यानी दो हज़ार इक्कीस में जो भी पास किए हैं तो उनका तेईस हो जाएगा सेशन, ठीक है। और यहाँ पे सिलेक्ट परसेंट यानी आप लोग फर्स्ट हैं सेकंड यहाँ से आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कॉलेज कंपलसरी फी मांगा गया है, तो ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह से आप लोग भर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे को जैसे ही आप लोग आते हैं यहाँ पे सभी जानकारी को फिलअप करने के बाद यहाँ पे हो सकता है तो आप लोग अपने अनुसार देख लीजिएगा, ठीक है, मेरा नो है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सभी जानकारी को फिलअप करने के बाद क्या करना है, सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग सेव पे क्लिक करते हैं थोड़ा वेट कीजिए, न्यू डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। न्यू डैशबोर्ड ओपन होने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कहा जा रहा है student details saved and successful, ठीक है। ओके यहाँ पे लिखा है तो ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग ओके पे क्लिक करते हैं अब आप लोगों को इस तरह से डैशबोर्ड दिखेंगे। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे अपना फोटो अपलोड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि फोटो नॉट अवेलेबल, ठीक है। तो यहाँ पे अपलोड इमेज पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग अपलोड इमेज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है आपको यहाँ पे फाइल को चूज करना है यहाँ से क्लिक करके, ठीक है। जैसे ही आप लोग यहाँ से चूज कर लेते हैं आपको सेव फोटो पे क्लिक करना है।
अब आप सभी को सेव फोटो पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, देखिए कहा जा रहा है इमेज जो कि लेस देन आपको 50 केबी का होना चाहिए, ठीक है। जैसे ही आप लोग सेव पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, अब अपडेट फोटो पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग अपडेट फोटो पे क्लिक करते हैं, अब आप सभी स्टूडेंट्स थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, यानी चार नंबर तक। पहला में जो कि एडिट स्कॉलरशिप है, सभी को आपको चेक कर लेना है एक बार, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए एडिट करना स्कॉलरशिप वाले कुछ गलती हो गया है तो एक बार आपको यहाँ से देख लेना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग देखते हो तो यहाँ पे देखिए एक गलती यहाँ पे हो गया था, ठीक है। यहाँ पे देखिए सिलेक्ट परसेंट ईयर, तो आपको जो भी है फर्स्ट ईयर सेकेंड थर्ड जो भी यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हुआ था तो अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे और यहाँ पे आप लोग ध्यान देने का प्रयास कीजिएगा। देखिए कहा जा रहा है एडुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे देखिए टेंथ का जो मार्कशीट है यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे जो भी इनकम सर्टिफिकेट है यहाँ पे, ठीक है, फटाफट यहाँ पे कर लेना है। कास्ट है, जो भी इनकम सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, निवास, सभी को यहाँ पे फटाफट फिलअप कर लेना है। और जो भी आपका इनकम अकाउंट है, ठीक, इनकम अमाउंट, ठीक है, यानी जो भी टोटल अमाउंट है प्रत्येक वर्ष का, ठीक है, तो यहाँ पे आपको उतना यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद जो कि यहाँ पे बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, फी जो आप लोग एडमिशन लिए थे वो यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। लास्ट एग्जाम पासिंग मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करना है, जो भी आप लोग लास्ट एग्जाम पास किए हैं, ठीक है, यानी इंटर का या जो भी है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए यहाँ पे कोर्स का जो भी फी है आपका यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग कर लेना है। उसके बाद यदि जो आपके पास अदर डॉक्यूमेंट्स है तो यहाँ पे आप लोग चूज कर लीजिएगा और अपलोड यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिए, उसके बाद आपको क्या करना है, अपडेट पे क्लिक कर देना है। ये सभी डॉक्यूमेंट्स को फिलअप करने के बाद अपडेट पे क्लिक करना है। अब आप सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिए आपको 12 ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, सभी पे आपको क्या करना है, टिक कर लेना है, ठीक है। नंबर 5 पे इस तरह से, नंबर 6 पे आपको स्क्रॉल करके नीचे की ओर आना है, ठीक है, इस तरह से नंबर 5 और नंबर 6, उसके बाद नंबर 7, नंबर 8, इस तरह से नंबर 9, उसके बाद 10, उसके बाद नीचे की ओर आना है, उसके बाद 11 है, उसके बाद 12 है यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही आप लोग नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पे देखिए ये जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर आपको फिलअप करके जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं आपका फ़ोन पर ओटीपी गया होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे ध्यान देने का प्रयास कीजिएगा, जो ओटीपी का यहाँ पे फिलअप करके मोबाइल ओटीपी वेरीफाई पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग कीजिएगा उसके बाद फाइनल सबमिट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग फाइनल सबमिट पे क्लिक करते हैं, आर यू श्योर सबमिट के लिए, तो यस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अब आप लोग यहाँ पे ध्यान देने का प्रयास कीजिएगा। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है प्रिंट, उसके बाद डाउनलोड डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो आपको क्या करना है, प्रिंट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ से प्रिंट कर लेना है, ठीक है।
उसके बाद आप लोग यहाँ से सेव कर लीजिए। उसके बाद देखिए इस तरह से प्रिंट हो जाएगा। जो भी चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को ऑन कर लीजिएगा। और आपको अभी भी किसी प्रकार की परेशानी है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।